नमस्कार, NCRT गुरुजी में आपका बहुत-बहुत स्वागत है यह है क्लास 7 की हिंदी की किताब बाल महा भारत कथा का चैप्टर 17 अध्याय 17 दृतराष्ट की चिंता जब दृतराष्ट ने विदुर को बुला भेजा और पूछा विदुर पांडु के बेटे और दृतराष्ट कैसे जा रहे हैं मैं कुछ देख नहीं सकता हूँ, तुम ही बताओ कैसे जा रहे हैं वो विदुर ने कहा कुंति पुत्र युधिष्ठिर कपड़े से चहरा ढख कर जा रहे हैं भीम सेन अपनी दोनों भुजाओं को निहारता हुआ और जुन हाथ में कुछ बालू लिये उसे बिखेरता नकुल और सहदेव सारे सरीर पर धूल रमाय हुए क्रमशह युधिष्ठिर के पीछे पीछे जा रहे हैं दरौपदी ने बिखरे हुए केसों से सारा मुह ढख लिया है और आंसु बहाती हुई युधिष्ठिर का अनुशरन कर रही है उनके पीछे पीछे चल रही है यह सुनकर धितराष्ट की आशंगा और चंता पहले से भी अधिक प्रबल हो उठी विदुर बार-बार धितराष्ट से आग्रह करते थे कि आप पांडवों के साथ संधी कर लें विदुर अक्सर इस भाती धितराष्ट को उपदेश दिया करते थे विदुर की बुद्धी मत्ता का धितराष्ट पर भारी प्रभाव था इसलिए शुरू-शुरू में वह विदुर की बातें सुन लिया करते थे परंतु बार-बार विदुर की ऐसी ही बाते सुनते सुनते वह उब गए एक दिन विदुर ने फिर वही बात छेड़ी तो धितराश्ट जुझला कर बोले विदुर मुझे अब तुम्हारी सलाह की जरूरत नहीं है अगर चाहो तो तुम भी पांडवों के पास चले जाओ धितराश्ट यह कहकर बड़े क्रोध के साथ विदुर के उत्तर की प्रतीक्षा किये बिना अन्तहपूर में चले गए अन्तहपूर में मतलब अपने विष्राम घर में, अपने कमरे में चले गए विदुर के चले जाने पर धितराष्ट और भी चिंतित हो गए, वह सोचने लगे कि मैंने यह क्या कर दिया, विदुर को भगाकर मैंने भारी भूल कर दी, यह सोचकर धितराष्ट ने संजय को बुलाया और कहा संजय मैंने अपने प्रिय विदुर को बहुत बुडा भला कह इससे गुस्सा होकर वह वन में चला गया है। तुम जाकर उसे किसी तरह समझा बुझा कर मेरे पास ले आओ। धितराष्ट की बात मान कर संजय जंगल में पांडवों के आस्रम में जा पहुंचे। तो धितराष्ट ने उन्हें बड़े प्रेम से गले लगा लिया और गदगद स्वर में बोले निर्दोश विदुर मैं उतावली में जो बुरा भला कह बैठा उसका बुरा मत मानना और मुझे ख्षमा कर देना। इस तरह एक बार महर्शी मैत्रेय धितराष्ट के दरबार मे पधारे राजा ने उनका समुचित आदर सतकार करके प्रसंद किया फिर महर्शी से हाथ जोर कर पूछा कुरू जांगल के वन में आपने मेरे प्यारे पुत्र वीर पांडवों को तो देखा होगा वे कुशल से तो हैं महर्शी मैत्रेय ने कहा राजन काम्यक वन में संयोग से युदिस्टिर से मेरी भेट हो गई थी वन के दूसरे रिशी मुनी भी उनसे मिलने उनके आश्रम में आये थे हस्तिनापुर में जो कुछ हुआ था उसका सारा हाल उन्होंने मुझे बताया था यही कारण है कि मैं आपके यहां आया हूँ आपके और भीश्म के रहते ऐ उनसे वैर मोल न लो उनके साथ संधी कर लो इसी में तुम्हारी भलाई है रिसी ने यो मीठी बातों से दुर्योधन को समझाया पर जिद्धी वन ना समझ दुर्योधन ने उसकी और देखा तक नहीं वह कुछ बोला भी नहीं बलकि अपनी जांग पर हाथ ठोकता और पैर के अंगूठे से जमीन कुरेता मुस्कुराता हुआ खड़ा रहा दुर्योधन की इस डिठाई को देखकर महरशी बड़े क्रोधित हुए उन्होंने कहा दुर्योधन याद रखो अपने घमंड का फल तुम अवश्य पाओगे इसी बीच हस्तिनापुर में हुई घटनाओ की खबर स्रीकृष्ण को लगी उन्हें यह पता चला कि पांचो पांडव द्रौपदी समेत वन में चले गए हैं यह खबर पाते ही वह फौरन उस वन में चल पड़े जहां पांडव ठहरे हुए थे स्रीकृष्ण जब पांडवों से भेट करने के लिए जाने लगे तो उ द्रौपदी स्रीकृष्ण से मिली स्रीकृष्ण को देखते ही उसकी आँखों से अविरल अश्रुधारा बह चली बिना रुकावट के आसुमों की धारा बह चली बड़ी मुस्किल से वह बोली इस तरह अपमानित होने के बाद मेरा जीना ही बेकार है मेरा कोई नहीं रहा और आप भी मेरे न रहे या कहते कहते द्रौपदी की बड़ी बड़ी आँखों से गरम गरम आँसुओं की धारा बहने लगी वह आगे न बोल सकी करुण स्वर में विलाप करती हुई द्रौपदी को स्रीकृष्ण ने बहुत समझाया और धीरज बंधाया बोले बहन द्र द्रिश्ट दुम्न ने भी बहन को सांत वना दी और समझाते हुए कहा कि स्रीकृष्ण की प्रतिग्या अवश्य पूरी होगी इसके बाद स्रीकृष्ण पांडवों से विदा हुए साथ में अर्जुन की पतने शुभद्रा और उसके पुत्र अभिमन्यू को भी वे बहुत बहुत धन्यवाद मिलता हूँ आप से अगले चैप्टर में तब तक के लिए बाए बाए